प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हिमाचल दौरे को लेकर लोगों में खासा उत्साह है। बीजेपी भी अपने लक्ष्य प्राप्ति में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। बीजेपी के राज्य प्रवक्ता महेंद्र धर्मानी ने साफ किया है कि हिमाचल प्रदेश बीजेपी अपने प्रत्याशियों की मांग और सर्वे के अनुसार अपने स्टार प्रचारकों के दौरे की तैयारी में जुटी हुई है। Raftaar Media हिमाचल प्रदेश के स्टेट ब्यूरो प्रमुख विजेंद्र दत्त गौतम से बात करते हुए महेंद्र धर्मानी ने बीजेपी द्वारा अपने स्टार प्रचारकों के प्रबंधन पर विस्तार से जानकारी दी है। देखिए रिपोर्ट।
नेताओं में बहुत उत्साह है। तीस हजार, चालीस हजार लोगों के वहाँ पहुँचने की संभावना है और नेता पूरी तैयारियों के साथ जुटे हुए हैं। कितना जोश, कितना जज्बा, कितना जुनून है और कितनी सफलता की मोदी साहब के आने से भाजपा को फ़ायदा मिलता दिखाई दे रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता महेंद्र धर्माणी जी। स्वागत है आपका। क्या आपको क्या लगता है मोदी जी का दौरा कितना सफल होने जा रहा है, कितना जुनून, कितना जोश है कार्यकर्ताओं में, कैसे देखते हैं?
नमस्कार। हिमाचल प्रदेश में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का कल नाहन और मंडी में दौरा है। वो दो रैलियों को संबोधित करेंगे। पहली रैली नाहन में है, जिसमें 40-45 हज़ार से ज़्यादा लोग उस रैली में शामिल होने जा रहे हैं और मंडी की रैली इस प्रदेश की आज तक के सबसे ऐतिहासिक रैली होने जा रही है। कार्यकर्ताओं में एक उत्साह है और 2024 का ये जो चुनाव लोकसभा का हो रहा है, इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी अब की बार 400 पार इस संकल्प के साथ आगे बढ़ती हुई दिख रही है। और कल प्रधानमंत्री जी मंडी और नाहन में कार्यकर्ताओं में, समर्थकों में और प्रदेश की जनता से वोट की अपील भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में करेंगे और हमें पूर्ण विश्वास है कि उनके इस दौरे के साथ भारतीय जनता पार्टी प्रदेश की चारों सीटें जीतने के लिए हम सब लोग इकट्ठे मिलकर के प्रयास करेंगे और उसमें हमको सफलता मिलेगी।
एक धर्माणी जी, कहने में सुनने में ये मिल रहा है कि मोदी दौरे को लेकर के, प्रधानमंत्री मोदी के दौरे को लेकर धर्मशाला, कांगड़ा संसदीय क्षेत्र या हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में भी भारी मांग है और उसको पूरा करने के लिए कैसे देखते हैं? और आने वाले समय में अमित शाह और नड्डा जी के दौरे भी होने हैं, उसको लेकर के क्या विशेष योजना तैयार की गई है?
हिमाचल में लोकसभा की चार सीटों के जो चुनाव हो रहे हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी का चारों लोकसभा क्षेत्रों में एक एक दौरा हो गया है, जनसभाएं हो गई हैं। इसके अलावा उनका दोबारा प्रवास होगा। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता आदरणीय अमित शाह जी, राजनाथ सिंह जी, नितिन गडकरी जी और बाकी सब लोग, योगी आदित्यनाथ जी, नितिन गडकरी जी, सब लोग प्रदेश का दौरा करेंगे और जिस प्रकार की आवश्यकता और ज़रूरत पार्टी को लगेगी उस तरह के प्रवास भारतीय जनता पार्टी के हिमाचल में आने वाले दिनों में होंगे।
महेंद्र धर्माणी जी का कहना है कि इस समय भाजपा के वरिष्ठ नेताओं का या यूँ कहें जनता की मांग पर प्रधानमंत्री समेत दिग्गज नेताओं का हिमाचल प्रदेश में स्वागत किया जाना है, जिसके लिए रणनीतियों का सूत्रपात किया जा रहा है। आने वाले समय में अमित शाह और केंद्रीय मंत्रियों के साथ बड़े-बड़े नेताओं के चेहरे यहाँ पर स्टार प्रचारकों के रूप में देखने को मिलेंगे। Raftaar Media के लिए शिमला से विजेंद्र दत्त गौतम की रिपोर्ट।